नमस्कार आपका स्वागत देर राजनामा दुनिया पे मैं पूनम आपके साथ दंगल फेम एक्ट्रेस फातिमा सनाशेक ने हाल ही में अपने फैवरेट बॉलीवूड एक्टर के बारे में बात की है एक्ट्रेस ने कहा कि वो शारुक खान की बहुत बड़ी फैन है पर वो मानती है कि आमिर खान ने ओडियन्स को बहुत कुछ दिया है एक इंटर्वियू में फातिमा ने कहा मैं शारुक खान की बहुत बड़ी फैन हूँ पर मुझे ऐसा फील होता है कि आमिर ने ओडियंस को हर तरह की फिल्में दी हैं चाहे वो रंग्डे बसंती हो, पिके हो या फिर पिपली लाइब इस अभी फिल्में अलग रही हैं फातिमा ने 2016 में रिलीज हुई दंगल में आमिर की बेटी का किरदा ने बाया था इसके बाद वो आमिर सारा ठक्स और हिंदोस्तान में भी नजर आई थी कम ही लोग जानते हैं कि 1973 में रिलीज हुई आमिर की फिल्म इश्च में फातिमा ने चायल्ड आर्टिस के तौर पर काम किया था इसके लावा वो 2001 में रिलीज हुई वन्टू का फोर में शारुखान के साथ भी काम कर चुकी है बदोचायल्ड आर्टिस फातिमा ने चाची 420 में कमल हसन की बेटी का रोल निबाया था आमिर की दूशी पतनी किरन राव से तला के बाद से ही आमिर का नाम फातिमा से चोड़ा जा रहा है दोनों को आए दिन सोचल मीडिया पर टोल भी किया जाता है फातिमा की आमिर की बेटी आयरा से अच्छी ट्यूनिंग भी है इसके साथ बने रहे राजनामा दुनिया के साथ धन्यवाद